pakeezah 1972 की भारतीय हिंदुस्तानी भाषा की संगीतमय रोमांटिक ड्रामा फिल्म कमाल अमरोही द्वारा लिखित, निर्देशित और निर्मित थी। फिल्म में ashok kumar, meena kumari और राजकुमार। ये लखनऊ की तवायफ साहिब जान की कहानी बताती है। ट्रेन में सोते समय साहिबजान को एक अजनबी से उसकी सुंदरता की प्रशंसा करते हुए एक नोट मिलता है। बाद में एक टूटी हुई नाव से निकलकर वह एक तंबू में शरण लेती है और उसके मालिक सलीम नाम के एक वन रेंजर को पत्र लिखती है का पता लगाती है। साहिबजान और सलीम शादी करने की योजना बना रहे हैं, जिससे साहिबजान की पेशेवर पृष्ठभूमि के साथ टकराव हो रहा है। अमरोही, जिनसे कुमारी की शादी हुई थी, अपनी पत्नी को समर्पित एक फिल्म बनाना चाहते थे। उन्होंने अपनी सहयोगी फिल्म दायां उन्नीस सौ तिरपन की रिलीज के बाद कहानी पर विचार करना शुरू किया। उत्पादन पंद्रह वर्षों तक चला। pakeezah की मुख्य फोटोग्राफी 1956 में जर्मन सिनेमेटोग्राफर जोसेफ विशिंग के तहत शुरू हुई। फिल्म को कई बाधाओं का सामना करना पड़ा, विशेष रूप से 1964 में अमरोही और कुमारी का अलगाव और कुमारी की शराब की लत, जिसके कारण वह अक्सर अभिनय करने में असमर्थ हो जाती थीं। कई वर्षों तक स्थगित रहने के बाद फिल्मांकन उन्नीस सौ उनहत्तर में फिर से शुरू हुआ और नवंबर 1971 में समाप्त हुआ। फिल्म का साउंड ट्रैक, जो 1970 के दशक में सबसे ज्यादा बिकने वाले बॉलीवुड साउंड ट्रैक में से एक बन गया, गुलाम मोहम्मद द्वारा संगीतबद्ध किया गया था और नौशाद द्वारा समाप्त किया गया, जिन्होंने पृष्ठभूमि स्कोर भी तैयार किया था। pakeezah, जो बारह रुपये और पचास पैसे मिलियन 160,000 यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर्स से रुपये पंद्रह मिलियन 190,000 यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर्स के बजट पर बनी थी, का प्रीमियर 4 फरवरी 1972 को हुआ और इसे आलोचकों से मिली जुली प्रतिक्रिया मिली।